हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक तो मैं चैनल तुड़े आम गोईं तो शो यू हाव तो मेक रियलिस्टिक आइस सो प्लीज वाच इट केरफुली तिल दी एंड सो लेट्स गेट स्टार्ट सबसे पहले हम आउटलाइन बना लेते हैं मैंने वीडियो थोड़ा फास्ट कर रहा आप कोई भी रेफरेंस पिक्चर ले सकते हैं ड्रॉ कर नेगले तो हमारी आउटलाइन अब तयार है नाओ आएम यूजिग चार्कोल पैंसिल फॉर आउटर पोर्शन आफ आई बाल रेंडिंग विद पेपर स्टम्प हम पूरे आई ड्रॉ करने के लिए चार्कोल पैंसिल कहीं यूज़ करेंगे और नाओ आपको ध्यान रखना है कि आपकी पैंसिल बिल्कुश शार्प होनी चाहिए अब ब्लैंडिंग करते हम पैंट प्रश बिल्कुल स्मूथली हलके हातों से करना है अब हम आई के अपर पोर्शन पर चलते हैं अपर पोर्शन भी डार्क होती है तो हम इसे भी डार्क कर लेते हैं सेमस्टन हम फीमेल आई बनाने वाले हैं इसलिए इसे पॉइंटेट कर लेते हैं ऐसा आई लाइनर आप अपर पोर्शन के लिए इस तरीके से ब्लैंडिंग कर सकते हैं चारकुल पॉडर से आई लेशेश के लिए भी हम चारकुल पैंसिल का यूस कर रहे हैं आप बस ध्यान रखें कि आपकी पैंसिल शार्क होनी चाहिए कर दो झाइए नीचे वाली ऐलेशेस भी सेम बनेगी हम पैंसिल एरेजर का यूज़ कर रहे है पर हाइलाइटिंग ताकि यह और रियल लगे इस फॉर रिफ्लेक्शन आफ आइलाशेश नाव हम आइब्रो बनाने वाले इसके लिए भी पैंसिल बिलकुल शार्फ होनी चाहिए और डाउन साइड थोड़ा बैंड करते हुए स्ट्रोक्स लगाना है जैसा कि मैं कर रहा हूँ हमें नीचे से उपर की और स्ट्रोक्स एंड उपर से नीचे की स्ट्रोक्स लगानी है स्ट्रोक्स लगानी है स्ट्रोक्स स्ट्रोक्रस झाल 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 नाव हम वाइट जेल पैन का यूज़ कर रहे हैं ताकि और भी ज्यादा रियल लगे झाल झाल होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा दू सस्क्राइब तो माई चैनल थैंक यू सो मच फर वाचिंग